Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs discussion. तो गाइस आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट CurrentAffairs बनेंगे उन सभी CurrentAffairs को हम यहाँ पर डिटेल से डिस्कस करेंगे। ये वीडियो यूपीएससी और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो चलो शुभारंभ करते हैं। बट आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोग को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Pdf link के नाम से एक लिंक दिया गया है। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे आपको ये टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा। अगर इस तरीके से चैनल नहीं मिलता है तो एक और बहुत सिंपल सा तरीका है, डायरेक्टली टेलीग्राम ऐप को डाउनलोड करना, सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education, आपको ये चैनल मिलेगा। यहाँ से आप लोग इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। साथ ही साथ में अगर आप मुझसे पर्सनली कनेक्ट करना चाहते हो तो इंस्टाग्राम पे जाना और अगेन सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav Education, आपको ये मेरा प्रोफाइल मिलेगा। यहाँ पे कनेक्ट कर कर अपनी क्वेरीज को मेरे साथ में डिस्कस कर सकते हो। Then start करेंगे आज के इस लेक्चर को, लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, जैसा मैंने स्टार्टिंग में बोला, ये वीडियो यूपीएससी और स्टेट पीएससी वालों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन हम लोग इतना ज़्यादा इन डेप्थ एनालिसिस करते हैं कि अगर कोई वन डे एग्जामिनेशन के लिए इन टॉपिक से क्वेश्चन बनता है तो वो क्वेश्चंस भी इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर कवर हो जाते हैं। तो पांच छह इंटरेस्टिंग आर्टिकल्स है जिसको डिटेल से डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहला आर्टिकल होने वाला है वन ईयर ऑफ तालिबान 2.0। तो अभी तालिबान 2.0 को लगभग अफगानिस्तान में एक साल हो चुका है और इस एक साल में अफगानिस्तान के अंदर क्या सिनेरियो रहा वो सब चीज़ें यहाँ पर डिस्कस की गई हैं इस Indian Express के एक्सप्लेन वाले सेक्शन पर। तो डिटेल से कवर करेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, इस लेक्चर को आप लोग जीएस पेपर नंबर 2 और 3 से रिलेट कर पाओगे। बेसिकली जीएस पेपर नंबर 2 के लिए स्पेसिफिकली इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सिलेबस के अंदर आपको पता है इंटरनेशनल रिलेशंस जो है ना एक one of the major portion है जो कि यूपीएससी ने मेंशन कर रखा है, और इसी में एक टॉपिक आता है इंडिया एंड इट्स नेबरहुड्स का, तो आपको यहाँ पर इसको कवर करना ही करना है। आओ आप डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली चीज़ यहाँ पर ये जो आर्टिकल है ये न्यूज़ में क्यों है। देखो अभी क्या होता है ना, लगभग एक साल हो चुका है जब अमेरिका अफगानिस्तान से बाहर निकला। अब इसका मतलब क्या है इसको समझते हैं। देखो अभी हम लोग साल 2022 के अंदर हैं, साल 2022 में अगस्त का महीना चल रहा है। अब अगर आप लोग पिछला साल देखोगे, साल 2021 में यही समय था जब अफगानिस्तान से अमेरिका अपने सोल्जर्स को बाहर निकाल लेता है। तो आपका एक क्वेश्चन ये होगा कि अमेरिका ने अपने सोल्जर्स अफगानिस्तान में भेजे कब? तो उसके पीछे की एक बहुत लंबी कहानी है जो कि मैं आप लोगों को इस लेक्चर में बताने वाला हूं। तो बेसिकली यहां पर पहले लगभग साल 2001 के अंदर अमेरिका ने अपने सोल्जर्स को अफगानिस्तान में भेज रखा था। 20 साल से ये सोल्जर्स अफगानिस्तान को संभाल रहे थे। लेकिन अब क्या होता है कि पिछले साल साल 2021 में ये जो सोल्जर्स हैं अमेरिका के, ये सब विड्रॉ कर लिए जाते हैं, ये सब अफगानिस्तान से बाहर निकाल लिए जाते हैं। और जैसे ही अफगानिस्तान से बाहर निकलते हैं क्या होता है, तालिबान जो है ना इस पूरे अफगानिस्तान को कब्जा लेता है।
और ये बेसिकली तालिबान 2.0 कहलाता है। तालिबान 2.0 क्यों कहलाता है? क्योंकि साल 2001 में अमेरिका ने अफगानिस्तान के अंदर अपने सोल्जर्स को भेजे, लेकिन साल 2001 से पहले भी तालिबान का शासन हुआ करता था अफगानिस्तान में अंदर। इसी वजह से यहाँ पर अभी साल 2021 यानी पिछले साल जब दोबारा से तालिबान का कंट्रोल आया अफगानिस्तान में, तो इसको तालिबान 2.0 बोला गया। अब होता यहाँ पर यह है कि तालिबान 2.0 के समय पर यानी लगभग इसको एक साल हो चुके हैं, पिछले साल अगस्त 2021 में आया, अब अगस्त 2022 में, तो एक साल हो चुके हैं। इस एक साल में क्या क्या हुआ यहाँ पर उसको समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि इस एक साल के टाइम पीरियड को तो आगे हम लोग एनालिसिस करेंगे, लेकिन इस एक साल से पहले के जो 20 साल थे, यानी कि साल 2001 से लेकर साल 2021 तक जो ये 20 साल थे ना, इस 20 सालों में अफगानिस्तान को दुनिया भर की कंट्रीज ने सपोर्ट किया। अब दुनिया भर की कंट्रीज ने सपोर्ट किया, उसमें इंडिया ने भी सपोर्ट किया। आप खाली इंडिया का देखोगे ना डेटा, तो इंडिया ने लगभग 4 बिलियन डॉलर्स तक का खर्चा किया है साल 2001 से। बहुत बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स हमने अफगानिस्तान में लगा रखे हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर जरंज रेलवे लाइन हो गई, इधर आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है जो दूसरा नंबर ये है, यहाँ पे आपको 220 किलोवाट का जो डायरेक्ट करंट ट्रांसमिशन लाइन है वो देखने को मिलेगा। फिर उसके बाद में तीसरे नंबर पर जो ये हेरात प्रोविंस है, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा सलमा डैम। इस प्रकार से यहाँ पे जो चौथा नंबर है, यहाँ पे अफगानिस्तान का पार्लियामेंट बना हुआ है, उस पार्लियामेंट को बनाने में भारत ने अफगानिस्तान की मदद करी है। Indira Gandhi institute of child health ये बनाया गया, ये भी यहाँ पर इंडिया ने डेवलप किया है। तो इस प्रकार से इंडिया ने 4 बिलियन डॉलर्स तक का इन्वेस्टमेंट कर रखा है। अब आगे बढ़ने से पहले हम लोग पहले अफगानिस्तान की लोकेशन को देख लेते हैं, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इनफैक्ट आपको पता होगा साल 2022 के प्रीलिम्स में यानी अब की बारी अफगानिस्तान की लोकेशन पूछ ली थी, इसके आसपास कौन कौन सी कंट्रीज बॉर्डर को शेयर करती हैं। ये रहा अफगानिस्तान, इसकी कैपिटल रही काबुल, और ऊपर आपको इसके देखने को मिलेगा ताजिकिस्तान, इधर उज्बेकिस्तान, इधर तुर्कमेनिस्तान, बराबर में ईरान हो गया, और इधर पाकिस्तान, और इधर इंडिया भी हो गया। हल्का सा बॉर्डर जो है इंडिया भी शेयर करता है। आगे आते हैं, अब एक एक करके सारे क्वेश्चंस के आंसर करते रहेंगे। How did the Taliban take over the regime in Afghanistan? Taliban ने कैसे यहां पर अफगानिस्तान के अंदर पूरा का पूरा शासन करना स्टार्ट कर दिया? पहला क्वेश्चन यही उठता है। देखो तालिबान जो है ना वो क्या है? तालिबान बेसिकली यहाँ पर कुछ स्टूडेंट्स हैं जो कि मतलब बोला जाता है पश्तो लैंग्वेज के जो स्टूडेंट्स हैं वो बेसिकली तालिबान कहला रहे हैं, ठीक है ना। अब ये जो तालिबान है ना ये कब इमर्ज होता है अफगानिस्तान के अंदर? ये एक तरीके से 1990s में आना स्टार्ट होता है, बढ़ना स्टार्ट होता है। ये बेसिकली एक इस्लामिक फंडामेंटलिस्ट पॉलिटिकल और मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन है। अब यहाँ पे होता यह है कि देखो कहानी को आगे बढ़ाने से पहले मैं आपको पहले बैकग्राउंड पर लेकर चलता हूँ, यानी कि तालिबान इतना न्यूज़ में क्यों आ गया, अफगानिस्तान इतना न्यूज़ में क्यों आ गया, क्योंकि इसके बैकग्राउंड जब आप लोग पढ़ोगे ना तो ये कहानी है 11 सितंबर साल 2001 की। 11 सितंबर 11th ऑफ सितंबर 2001। अब इस 2001 में क्या होता है आपको पता होगा, अमेरिका के अंदर जो ये ट्विन टावर है, ट्विन टावर इंडिया वाला नहीं है, आपको पता है कि अभी यहाँ पे ट्विन टावर डिमोलिश हुआ है।
लेकिन अमेरिका के अंदर भी आपको इस प्रकार से ट्विन टावर देखने को मिलते थे। होता क्या था, इस ट्विन टावर के ऊपर एक टेररिस्ट अटैक होता है और उस टेररिस्ट अटैक के अंदर लगभग तीन हज़ार लोगों की जान जाती है। अब वो जो टेररिस्ट अटैक होता है वो कौन करवाता है? ओसामा बिन लादेन। यह अटैक कैसे हुआ, मतलब इतनी भयंकर आग बिल्डिंग में ऊपर कैसे लग गई? तो यहाँ पे एक प्लेन था, प्लेन क्रैश करता है और इनफैक्ट इस प्रकार से यहाँ पे प्लेन एंटर करता है और दोनों बिल्डिंगों में साफ देख पाओगे छेद हो चुका है, आर पार निकल जाता है। तो ये एक भयंकर अटैक, टेररिस्ट अटैक था। और उसके बाद क्या होता है कि जैसे ही साल 2001 के अंदर अटैक हुआ 11 सितंबर को, अभी आने वाली है 11 सितंबर ना, तो बहुत चर्चा होगी इस अटैक की। तो यहाँ पे क्या होता है कि लगभग इस अटैक के एक महीने बाद अमेरिका ने इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन पहले तो बैठा दी थी, जैसी अटैक होता है वैसी इन्वेस्टिगेशन बैठाई कि भाई किसने अटैक किया है, वो भी अमेरिका के ऊपर अटैक किया है। तो जब पता चला कि बेसिकली यहाँ पर इसके पीछे ओसामा बिन लादेन का हाथ है, अलकायदा का हाथ है, और वो जो है ना छुप के बैठा है अफगानिस्तान के अंदर में, ठीक है, ओसामा बिन लादेन छुप के बैठा है अफगानिस्तान के अंदर में, ये बात अमेरिका को पता चलती है। तो अमेरिका क्या करता है, अमेरिका यहाँ पर डायरेक्टली तालिबान से बोलता भी है कि देखो जो ओसामा बिन लादेन है ना, क्योंकि उस समय पर ये साल 2001 से अटैक से पहले की बात है, फिर अटैक हुआ, अटैक के एक महीने की बात है, तो अमेरिका यहाँ पर तालिबान से बोल भी रहा था कि भैया ओसामा बिन लादेन को ना अमेरिका को वापस से सौंप दो, अमेरिका को दे दो। लेकिन तालिबान ने बोला हमारे पास है ही नहीं ओसामा बिन लादेन, हम यहाँ पर मतलब हमारी कंट्री में अफगानिस्तान में है ही नहीं वो। इस प्रकार से यहाँ पे तालिबान का स्टेटमेंट दिया गया। यूएसए ने बोला ठीक है। अब यूएसए क्या करता है, पूरी तरह से अफगानिस्तान के अंदर एंटर करता है। यूएसए लगभग एक महीने बाद क्या करता है, यहाँ पे इन्होंने एयर स्ट्राइक लॉन्च कर दी थी अफगानिस्तान के अगेंस्ट में, जिसको हम लोगों ने ऑपरेशन एंड्योरिंग फ्रीडम के नाम से जाना। तो ये 9/11 अटैक था जिसमें मैंने आपको बताया इस प्रकार से अलकायदा टेररिस्ट ने ये अटैक किया। लगभग यहाँ पर 3000 लोगों की जान गई, ढाई सॉरी पच्चीस तीस हज़ार लोग इंजर्ड भी हो गए थे। अब इसके एक महीने बाद में अमेरिका ने अटैक किया अफगानिस्तान के ऊपर, उसके पीछे का रीज़न मैंने आपको बताया। तालिबान से कहा और ओसामा बिन लादेन को दे दो, लेकिन तालिबान ने मना किया कि हमारे पास में है ही नहीं, जबकि पता ये चलता था कि हाँ ओसामा बिन लादेन अफगानिस्तान में ही छुपा बैठा हुआ है। अब उसके बाद जब अमेरिका घुसा अफगानिस्तान में साल 2001 के अटैक के एक महीने बाद, तो उसने क्या किया, तालिबान का जो रिजीम था उसको उखाड़ के फेंक दिया। यूएस ने तालिबान का शासन खत्म कर दिया अफगानिस्तान से। ये रही 2001 की कहानी। अब 2001 में जो तालिबान है वो यहाँ पे अफगानिस्तान से ख़त्म हो जाता है और इसके बदले में अमेरिका ने अफगानिस्तान को संभालने के लिए एक वहाँ पे ट्रांजिशनल गवर्नमेंट बना दी, एक सरकार वहाँ की बना दी, और उस सरकार के थ्रू वो अफगानिस्तान अभी तक रन कर रहा था। कब तक रन कर रहा था? पिछले साल, साल 2021 तक। तो 2001 में अमेरिका ने यहाँ पे अफगानिस्तान में सरकार बना दी। पिछले साल 2021 तक वो सरकार चल रही थी, जिसको अमेरिका का एक बहुत बड़ा सपोर्ट था। भर भर के पानी की तरह पैसा बहाया अमेरिका ने इस पर्टिकुलर सिनेरियो के अंदर, अफगानिस्तान के अंदर।
अब होता यह है कि साल 2001 में अफगानि अमेरिका को बाहर निकलना पड़ता है। अमेरिका सोचता है हम कब तक संभालेंगे अफगानिस्तान को, पैसा भर भर के लग रहा है, पानी की तरह पैसा बह रहा है। अमेरिका ने अपने सोल्जर्स वहाँ पे बैठा रखे थे प्रॉपरली, अफगानिस्तान के अंदर सरकार को बनाया, वहाँ पे सोल्जर्स बनाए, उनको ट्रेनिंग दी, उसमें बहुत खर्चा हुआ। अमेरिका ने सोचा कब तक हम ऐसा करते रहेंगे, और यही सोचते हुए डिसाइड किया इन्होंने कि चलो हम लोग बात करते हैं अफगानिस्तान के अंदर तालिबान के साथ में, एक छोटी सी बातचीत करते हैं, शांतिपूर्वक मामले को निपटाते हैं और अमेरिका को शांतिपूर्वक अफगानिस्तान से बाहर निकालते हैं। तो उसके लिए शांतिपूर्वक कुछ बातचीत करने के लिए प्रोसेस स्टार्ट होता है। पहला होता है मुर्रे टॉक। साल 2015 में यूएस क्या करता है, अपना एक रिप्रेजेंटेटिव तालिबान, मतलब रिप्रेजेंटेटिव जो है यूएस जो है ना अपना एक भेजता है ताकि वो रिप्रेजेंटेटिव तालिबान के साथ में बातचीत करे और अफगान के सरकार के बात, साथ में बातचीत करे, क्योंकि अफगानिस्तान के अंदर गवर्नमेंट बन चुकी है एक, जो कि अमेरिका ने बना दी है। दूसरी तरफ यहाँ पे अमेरिका इस गवर्नमेंट को सपोर्ट कर रहा है। तीसरी तरफ तालिबान भी यहाँ पर छुपकर बैठा हुआ है अफगानिस्तान में, क्योंकि तालिबान को उखाड़ कर फेंक दिया है अमेरिका ने, तो तालिबान अभी बैठा हुआ है अफगानिस्तान में। तो अब यहाँ पे अमेरिका चाहता है कि हम लोग अफगानिस्तान को थोड़ा शांतिपूर्वक छोड़ दें और यहाँ से जो है ना सोल्जर्स को निकाल लें। तो इसके लिए इन्होंने सोचा कि हम लोग शांतिपूर्वक वार्ता करते हैं, बातचीत करते हैं कि अगर हम छोड़ें तो यहाँ पे कोई अटैक वगैरह ना हो, अगर हम अफगानिस्तान छोड़कर जाएं तो तालिबान अपना कंट्रोल ना यहाँ पे वापस से ले ले। तो इस प्रकार से कुछ शांतिपूर्वक के लिए टॉक की जाती है, मुर्रे टॉक की जाती है। अब मुर्रे टॉक पाकिस्तान के अंदर होती है साल 2015 के अंदर, हालांकि इसका कोई सोल्यूशन निकलता है नहीं। फिर उसके बाद में साल 2015 के बाद पाँच साल बाद फिर से साल 2020 में दोहा टॉक होती है। अब दोहा टॉक से पहले तालिबान ने बोला कि हम डायरेक्टली अमेरिका से बात करेंगे, अमेरिका ने जो सरकार बनाई है अफगानिस्तान में उससे बात बात नहीं करेंगे, हम डायरेक्टली अमेरिका से बात करेंगे और जो भी बात होगी उसको हम लोग आगे एक्सेप्ट करेंगे, जो भी यहाँ पर डिसीजन निकल कर आएगा उसको देखेंगे। तो डायरेक्टली 2020 में ये दोहा टॉक होती है। तालिबान जो है ना ये एक मीटिंग रखता है और डायरेक्टली बातचीत करता है अमेरिका से। अब इसी 2020 का ये अग्रीमेंट था, इसी अग्रीमेंट के तहत क्या होता है, अमेरिका प्रॉमिस करता है तालिबान को कि अमेरिका साल 2021 तक निकल जाएगा। यानी साल 2020 में इसने प्रॉमिस कर दिया कि अगले साल साल 2021 तक हम अफगानिस्तान छोड़कर निकल जाएंगे। तालिबान खुश हो गया, तालिबान को यहीं पर मजबूती मिल गई। यहीं पर इसने अमेरिका का जो ये वीकनेस है, जो कमजोरी पकड़ ली कि अब यहाँ पे जो अमेरिका है वो निकलने वाला है। इसके लिए एक डेडलाइन दे दी गई थी अमेरिका के थ्रू, उन्होंने बोला 11 सितंबर 2021 तक हम पूरा प्रॉपरली विड्रॉ कर देंगे, निकल जाएंगे। और ऐसा हुआ भी। साल 2021 में पिछले साल यूएस एग्जिट कर गया जुलाई 2021 तक। फिर धीरे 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 क्या करता रहा, यहाँ पे जो अमेरिका के सोल्जर्स है वो अफगानिस्तान छोड़कर निकलते चले गए, निकलते चले गए। और फिर उसके बाद यहाँ पर एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड आया जब यूएस ने पूरी तरह से अफगानिस्तान को खाली कर दिया। अब यूएस का कोई नाम और निशान अफगानिस्तान में था नहीं। अब जब नाम और निशान नहीं था तो जो तालिबान जो कि 20 साल से बैठा हुआ था गुस्से में, अब वो यहाँ पर आता है पावर में।
और जो अमेरिका अफगानिस्तान में सरकार बना के गया था ना, उस सरकार को ख़त्म कर देता है ये तालिबान। तालिबान ने पूरी तरह से कंट्रोल पा लिया अफगानिस्तान के अंदर साल 2021 में। तो साल 2021 में 15 अगस्त के टाइम पर जब हम लोग इंडिपेंडेंस डे का सेलिब्रेशन कर रहे होते हैं, तब तालिबान ने पूरी तरह से कब्जा लिया होता है अफगानिस्तान को। इनफैक्ट वो जो कैपिटल है अफगानिस्तान की, जो काबुल कैपिटल है, उसको भी तालिबान कब्जा चुका होता है। आगे आते हैं, अब बात करते हैं करंट सिचुएशन कैसी है अफगानिस्तान के अंदर अंडर द तालिबान रूल, क्योंकि अब साल 2021 को कब्जा हो चुका है तालिबान का। तो ये बताओ कि ये जो पूरा का पूरा एक साल निकल चुका है, इस एक साल में तालिबान का रूल कैसा रहा? अफगानिस्तान सफ़र तो नहीं किया किसी चीज़ से, या अफगानिस्तान के अंदर सिचुएशन कैसी रही एक साल के अंदर, वो यहाँ पर बताया गया। सबसे पहली चीज़ यहाँ पे बताया गया, तालिबान ने एक रेडीमेड कंट्री को, क्योंकि बनी बनाई कंट्री है, उसको यहाँ पे रूल करना स्टार्ट किया। और इसमें क्या चाहिए था, उस कंट्री को चलाने के लिए ना बहुत सारा पैसा चाहिए था, बहुत सारा फंड चाहिए था, लेकिन वो जो फंड है उसकी कमी पड़ गई अफगानिस्तान के अंदर। और उस फंड की कमी पड़ने की वजह से अफगानिस्तान के जो आम नागरिक हैं वो यहाँ पर भूखे मरने लगे। पॉवर्टी यानी जो गरीबी है वो एक उच्च स्तर पर पहुंच गई थी अफगानिस्तान के अंदर। बहुत सारे जो अमीर अमीर लोग थे अफगानिस्तान के अंदर, मिडिल क्लास के लोग थे, एजुकेटेड लोग थे, सिविल सर्वेंट्स थे, वो सब अफगानिस्तान छोड़ के निकल गए थे। वो नहीं चाहते थे कि हाँ तालिबान के शासन में हम लोग काम करें, उन्होंने छोड़ दिया, तुरंत निकल गए वो जैसे यहाँ पर तालिबान का कंट्रोल हुआ। लेकिन जो यहाँ पर बेचारे गरीब लोग रह गए, वो लोग यहाँ पर आप कह सकते हो परेशान हो गए अफगानिस्तान के अंदर, क्योंकि तालिबान ने सही से इकोनॉमी जनरेट कर नहीं पाई, इनको कुछ पता था नहीं कि कैसे कैसे यहाँ पर चलानी है सरकार, कैसे कैसे यहाँ पर इकोनॉमी को डेवलप करना है, तो कुछ भी यहाँ पर इन्होंने कर नहीं पाए। और इसकी वजह से हालात इतने ख़राब होते रहे कि आप देखोगे कि गरीबी इतनी ज़्यादा आ चुकी थी बीच में कि मैंने एक आर्टिकल आपको पढ़ाया था कि लोग जो है वहाँ पर अपने बच्चे को बेचने को तैयार थे दो वक्त तक खाना खाने के लिए। और इसमें एक रीज़न ये भी आ जाता है कि देखो अफगानिस्तान की जो इंटरनेशनल बैंकिंग और फाइनेंस वगैरह है वो सब लिमिटेड रहती है, यानी कि इंटरनेशनल लेवल पर जो भी सपोर्ट वगैरह मिल रहा था वो सब कम हो जाता है। और हम लोग अभी इस साल मई 2022 की अगर हम लोग बात करें तो तालिबान ने एक अपना बजट प्रेजेंट किया और उस बजट के अंदर देखने को यह मिला कि इनकी कमाई से ज़्यादा खर्चा हो गया। कमाई से ज़्यादा खर्चे का मतलब यह है कि अगर इन्होंने कमाया है 2.1 बिलियन डॉलर तो उनका खर्चा है 2.6 बिलियन डॉलर। तो आप इमेजिन कर सकते हो जितना कंट्री ने कमाया उससे थोड़ा सा ज़्यादा खर्च कर दिया, तो हालात क्या ही होंगे, ठीक है ना। और बाहर से कोई सपोर्ट करने के लिए है नहीं, अभी कुछ कंट्रीज ने सपोर्ट करना स्टार्ट किया है, इंडिया ने सपोर्ट करना स्टार्ट किया है, यूएन का सपोर्ट स्टार्टिंग से रहा है, क्योंकि यहाँ पे हालात काफ़ी ख़राब थे, लोग यहाँ पे एक तरीके से मर रहे थे भूख की वजह से, तो यहाँ पे यूएन का सपोर्ट आया, इंडिया का सपोर्ट आया। लेकिन उसके बावजूद भी जब आप लोग देखोगे कि एक साल के अंदर क्या क्या हुआ तो इसमें और ही बातें आती हैं। ये तो मैंने आपको थोड़ा सा आधा बताया। अब इसके बाद इस वाले पर्टिकुलर आर्टिकल को कवर करेंगे। इस वाले आर्टिकल में आपको यहाँ पर यह वाला पिक्चर नजर आ रहा है, ठीक है ना। अब इस वाले पिक्चर में जब आप लोग देखते हो तो मैंने आपको ये सारी बातें बता दी हैं। नाइन इलेवन अटैक, बीस साल हो गए, सितंबर 2021 के अंदर यहाँ पर क्या होता है, सरकार बन जाती है, अफगानिस्तान अपनी सरकार बना लेता है। ये सारी बातें मैंने आपको समझाई।
उसके बाद बीच में ना अफगानिस्तान ने और भी प्रॉब्लम फेस करी है, आपको पता होगा, नहीं पता तो मैं आपको बताता हूँ। जैसे अफगानिस्तान के अंदर भूकंप वगैरह भी आया और उस भूकंप की वजह से काफ़ी सारे लोग मारे गए। फिर अभी मई 2022 की बात करें इसी साल की, तो जो वेमेन्स है, जो गर्ल्स हैं, उनको ऑर्डर दिया गया कि वो हिजाब पहन के रहेंगी, अपना फेस कवर करके रहेंगी पब्लिक के अंदर में। जो वेमेन्स हैं उनको लंबी जर्नी के लिए मतलब बैन कर दिया गया, मतलब अगर कोई लंबी जर्नी करनी है, कोई दूर तक घूमने जाना है तो वेमेन यहाँ पे अकेले नहीं जा सकती हैं, उस वो उस चीज़ के ऊपर बैन लगा दिया गया। वेमेन को काम करने से बैन लगा दिया गया। जब तक अमेरिका था तब तक अमेरिका की सरकार के अंदर, जो अमेरिका ने सरकार बनाई हुई थी, वहां पर वेमेन का एक बहुत अच्छा रोल हुआ करता था, लेकिन जैसे तालिबान आया उसने सरकार के अंदर से जो वेमेन का इन्वॉल्वमेंट है वो भी खत्म कर दिया। तो इस प्रकार से हो गया। गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को बोला गया कि आप अपनी बियर्ड्स को ग्रो करो। तो इस प्रकार से यहाँ पे अफगानिस्तान ने अपनी खूब ज़्यादा चलानी स्टार्ट कर दी। फिर जैसे मैंने आपको बताया अर्थक्वेक आया, भूकंप के बाद यहाँ पे हज़ारों लोगों की जान चली गई थी, हालात पहले से खराब थे और ज़्यादा खराब हो गए। तो ये सिचुएशन आपको देखने को मिलेगी एक साल के अंदर अंदर तालिबान 2.0 के अंदर में। अब करंट टाइम पर इंडिया की बात करें तो इंडिया जो है ना अफगानिस्तान को पूरी तरह सपोर्ट कर रहा है। इनफैक्ट हम लोग तालिबान को रिकग्नाइज नहीं करते, लेकिन हम लोग अफगानिस्तान के लोगों को एक सपोर्ट प्रोवाइड करवा रहे हैं इंसानियत के नाते। देखो यहाँ पे हम लोग एक ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस भी प्रोवाइड करवा रहे हैं, आपको पता होगा रिसेंटली कोविड नाइन्टीन के टाइम पे हमने वैक्सीन प्रोवाइड करवाई, कुछ गेहूं प्रोवाइड करवाया वहाँ के लोगों के लिए। फिर हम लोग बात ये कर रहे हैं कि जो टेररिज्म है, जो आतंकवाद है, उसको खत्म किया जा सके। दूसरा, हम कोशिश कर रहे हैं तालिबान के साथ में बातचीत करें और ये आतंकवाद को हम लोग खत्म करने की कोशिश करें, क्योंकि इसका इंपैक्ट डायरेक्टली इंडिया के ऊपर भी देखने को मिलेगा। और इंडिया ने इसी डेवलपमेंट के लिए बहुत सारे प्रोजेक्ट्स चलाए। इंडिया ने लगभग 400 से ज़्यादा प्रोजेक्ट्स आज के टाइम पर अफगानिस्तान के अंदर रन कर रखे हैं, तो भारत को भी तो नुकसान है ना। साल 2001 से 2021 तक देखोगे तो 4 बिलियन डॉलर तक का इन्वेस्टमेंट हमने कर रखा है, और अगर इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो ये बेसिकली अगर इस प्रकार से चीज़ें चलती रहेंगी तो इन्वेस्टमेंट डूबता भी तो नजर आएगा ना। इनफैक्ट आप देख पाओगे एक प्रोजेक्ट तो ऐसा है जो कि अभी भी इनकम्प्लीट है, वो है शातूत डैम, इसको यहाँ पे अफगानिस्तान में बनाया जा रहा है। तो ये सारे मैंने आपको स्टार्टिंग बताई दिए थे कि क्या क्या हम लोग वहाँ पे डेवलपमेंट कर रहे हैं, तो इसमें कुछ ऐसी पढ़ने वाली बात नहीं है। लेकिन अब ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट यह है कि भारत अफगानिस्तान के ऊपर इतना फोकस क्यों कर रहा है, अफगानिस्तान का इतना इंपॉर्टेंस इंडिया के लिए क्यों है, ठीक है ना। अफगानिस्तान इतनी इंपॉर्टेंट देश क्यों बन जाता है भारत के लिए? Number one reason, economic and strategic interest. इसका मतलब यह है कि देखो अफगानिस्तान एक गेट है सेंट्रल एशियन कंट्री तक पहुंचाने का, और सेंट्रल एशियन कंट्री के अंदर ऑयल और मिनरल भरपूर मात्रा में पाया जाता है। नहीं समझे? देखो ये समझो, ये जो ऊपर आपको पांच देश देखने को मिल रहे हैं, वन टू थ्री फोर और फाइव, ये जो पांच देश हैं ये सेंट्रल एशियन कंट्री कहलाती हैं।
कौन कौन सी हैं मैं आपको पढ़ के बता देता हूं, क्योंकि अभी भी काफ़ी लोगों को कंफ्यूजन हो गया होगा। Kazakhstan, Uzbekistan, Turkmenistan, Kyrgyzstan, Tajikistan, ये पांचों सेंट्रल एशियन कंट्री हैं। जब आप लोग देखोगे तो अफगानिस्तान ना एक बहुत बड़ा बॉर्डर शेयर करता है इस पूरे के पूरे सेंट्रल एशियन पोर्शन से। तो अफगानिस्तान हमारे लिए इसलिए भी इंपॉर्टेंट है ताकि हम अफगानिस्तान के जरिए इन कंट्रीज के साथ में अपने रिलेशंस को मेंटेन कर सकें, क्योंकि इन कंट्रीज के अंदर ऑयल मिनरल भरपूर मात्रा में पाया जाता है और वो जो ऑयल और मिनरल है वो सब हम लोग को मिल पाएगा जब हमारी इन कंट्रीज़ के साथ में कनेक्टिविटी अच्छी होगी। जब कनेक्टिविटी अच्छी नहीं होगी तो व्यापार का तो नाम और निशान होना बहुत मुश्किल है। तो बेसिकली अफगानिस्तान इसलिए भी भारत के लिए बेहद इंपॉर्टेंट माना जाता है। दूसरा, बाकी सारे प्रोजेक्ट्स हमने लगा रखे हैं वो हमारे चल ही रहे हैं, तो ऑब्वियस सी बात है उसलिए भी इंपॉर्टेंट है। तीसरा, सिक्योरिटी के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। इसका मतलब क्या है, हम लोग नहीं चाहते कि पाकिस्तान की दोस्त वाली सरकार यहाँ पे बन जाए, यानी पाकिस्तान का सपोर्ट से कोई सरकार बने जिससे यहाँ पर आतंकवाद बढ़ता हुआ नजर आए, क्योंकि ओवरऑल यहाँ पर आतंकवाद बढ़ेगा तो इंडिया के अंदर भी बढ़ता हुआ नजर आएगा। तो पाकिस्तान का इतना बड़ा इन्वॉल्वमेंट हम अफगानिस्तान में चाहते हैं नहीं, तो पाकिस्तान अपनी दोस्त वाली सरकार ना बना सके अफगानिस्तान में, ये भी हमारा एक गोल है। इसकी वजह से हम लोग अफगानिस्तान को लगातार सपोर्ट भी कर रहे हैं, अफगानिस्तान को प्रायोरिटीज़ के ऊपर रखा भी है हम लोगों ने, ठीक है ना। तो ये था पूरा का पूरा कॉन्टेक्स्ट। I hope आप लोगों को इंडिया और अफगानिस्तान प्लस अफगानिस्तान का क्या कनेक्शन है, नाइन इलेवन अटैक क्या है, मतलब एक ही आर्टिकल में आपको आठ दस चीज़ें पता चल चुके हैं, जो आठ दस अलग से टॉपिक्स आपको पढ़ने की ज़रूरत रहती है वो सब इसी के अंदर कवर हो चुका है। I hope आपको क्लियर हुआ है। और मेक श्योर करना थम्स अप कर दो, वीडियो पे जो लाइक का बटन उसको दबा दो, जो टारगेट है टू के प्लस लाइक का उसको फटाफट अचीव करवा दो। यार काफ़ी टाइम लगता है पीपीटीज को तैयार करने में, इसी वजह से मैं लाइव लेक्चर नहीं ले पाया क्योंकि आप लोग देख पा रहे होंगे पीपीटीज रेडी करने में थोड़ा सा टाइम लग गया। नेक्स्ट आर्टिकल, अगला आर्टिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। यहाँ पे मेंशन किया गया PEN plus strategy against non communicable disease. Non communicable disease के अगेंस्ट में एक स्ट्रेटेजी है, वो है पेन प्लस स्ट्रेटेजी। वो क्या है समझेंगे, नॉन कम्युनिकेबल डिजीज क्या है समझेंगे। इस वाले आर्टिकल को जीएस पेपर नंबर टू से आप रिलेट कर सकते हो, वहां पे हमारा हेल्थ का एक टॉपिक आता है। न्यूज़ में क्या है, न्यूज़ में यह है कि अफ्रीका जो कि एक कॉन्टिनेंट है उसने क्या किया, एक नई स्ट्रेटेजी को एडॉप्ट किया। उस स्ट्रेटेजी का नाम है पेन प्लस स्ट्रेटेजी। अभी जो स्ट्रेटेजी है इसका मकसद है कि हम लोग क्या कर सकें, अफ्रीका के अंदर जो भी नॉन कम्युनिकेबल डिजीज से पीड़ित लोग हैं उनका डायग्नोसिस किया जा सके, उनका मूल्यांकन किया जा सके, उनका पता लगाया जा सके कि हाँ कौन कौन नॉन कम्युनिकेबल डिजीज से सफ़र कर रहा है। अब पता लगाने के बाद में उनका ट्रीटमेंट किया जाए। ये यहाँ पे कॉन्टेक्स्ट है, ये बेसिकली पेन प्लस स्ट्रेटेजी है, यानी कि ऐसे लोगों का पता लगाया जाए जो कि नॉन कम्युनिकेबल डिजीज से सफ़र कर रहे हैं और पता लगाने के बाद में उनका ट्रीटमेंट किया जाए। ये है हमारी पेन प्लस स्ट्रेटेजी, ये अफ्रीका की बेसिकली पेन प्लस स्ट्रेटेजी। ये एक रीजनल स्ट्रेटेजी है जिसका मकसद है नॉन कम्युनिकेबल डिजीज को पता लगाना और जो गैप है कि मतलब पता लगाने के बाद में जो ट्रीटमेंट उनको नहीं मिल पाता है वो ट्रीटमेंट प्रोवाइड करवाना, ये बेसिकली इसका एक पर्सपेक्टिव है।
अब ये जो स्ट्रेटजी ये क्या करेगी, ये कंट्रीज को, बाकी सारी कंट्रीज के ऊपर भी जोर डालेगी कि आप भी कुछ ऐसा प्रोग्राम लेकर आओ, अगर आपको नॉन कम्युनिकेबल डिजीज को टैकल करना है तो, तो कर सकते हो। कैसे? आपके पास में इंपॉर्टेंट मेडिसिन होनी चाहिए, टेक्नोलॉजी होनी चाहिए, प्लस इस बीमारी का पता लगाने के जो डायग्नोस्टिक है, मूल्यांकन करने का, इवैल्यूएट करने का, असेसमेंट करने की जो टेक्नोलॉजीज हैं वो आपके पास में होनी चाहिए, है ना, आपके हॉस्पिटल्स के अंदर अवेलेबल होनी चाहिए। अगर ये चीज़ें हैं तो बीमारी का पता लगाते ही आराम से ट्रीटमेंट भी किया जा सकता है। ये बेसिकली पेन प्लस स्ट्रेटजी है। तो ये तो हमारा करंट इशू हुआ। अब बात ये आती है कि ये नॉन कम्युनिकेबल डिजीज के ऊपर इतना ध्यान दिया जा रहा है, इसके लिए अलग से स्ट्रेटजी लेकर आई है। आखिरकार ये क्या है नॉन कम्युनिकेबल डिजीज? क्या एक बहुत बड़ा कंसर्न है पूरे दुनिया भर के लिए? हाँ, एक बहुत बड़ा कंसर्न आपको देखने को मिलेगा। नॉन कम्युनिकेबल डिजीज वो डिजीज होती हैं जो कि किसी इन्फेक्शन से नहीं होती या फिर किसी पर्टिकुलर व्यक्ति से दूसरे पर्टिकुलर व्यक्ति में फैलती नहीं है, वो बेसिकली नॉन कम्युनिकेबल डिजीज कहलाती हैं। जैसे डायबिटीज हो गया, हार्ट अटैक हो गया, हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हो गई, वो सब नॉन कम्युनिकेबल डिजीज के अंदर आती हैं। और ये बीमारियां आज के टाइम पर धीरे धीरे बढ़ती हुई नजर आ रही हैं। जो आप लोग देखोगे इन डिजीज का बर्डन जो है ना काफी ज्यादा बढ़ चुका है। इनफैक्ट बच्चों की भी बहुत ज्यादा डेथ हो रही है, यंग एडल्ट्स की डेथ हो रही है अगर उनके अंदर नॉन कम्युनिकेबल डिजीज है और सही टाइम पर पता नहीं लगाया गया या सही टाइम पर ट्रीटमेंट नहीं दिया गया। ऑब्वियस सी बात है, सही टाइम पर उस बीमारी का पता नहीं लगेगा तो ट्रीटमेंट भी नहीं मिल पाएगा। तो बेसिकली इसी वजह से बच्चों की भी डेथ हो रही है और यूथ की भी डेथ हो रही है। इस नॉन कम्युनिकेबल डिजीज के अंदर में हार्ट डिजीज भी आती है, कैंसर भी होता है, डायबिटीज भी होती है, अस्थमा भी होता है, प्लस कुछ इस प्रकार से बीमारियां देखने को मिलती हैं। अब दुनिया भर में जो ये नॉन कम्युनिकेबल डिजीज को लेकर डेटा है ना, जब इसको देखोगे तो W H O World Health Organization के अकॉर्डिंग बताया जाता है 71% ऑफ ग्लोबल मॉर्टेलिटी, दुनिया भर में जितनी भी मौतें हो रही है उसकी 71% जो मौत हो रही है वो बेसिकली नॉन कम्युनिकेबल डिजीज की वजह से हो रही हैं। नाउ फाइनली अब बात करेंगे इंडिया के अंदर इस पर्टिकुलर डिजीज का स्टेटस क्या है। इंडिया के अंदर लगभग 5.8 मिलियन के आसपास जो लोग हैं, ये डब्ल्यू एच ओ के रिपोर्ट के मुताबिक बता रहा हूं, 2015 की रिपोर्ट है कि इंडिया के अंदर लगभग 5.8 मिलियन के आसपास लोगों की जान गई है एनसीडी की वजह से, यानी कि इसी नॉन कम्युनिकेबल डिजीज की वजह से, जिसमें कौन कौन सी बीमारियां आई, हार्ट से संबंधित बीमारियां थी, लंग डिजीज थी, स्ट्रोक, कैंसर, डायबिटीज, इस प्रकार से प्रॉब्लम्स देखने को मिल रही थी। इतनी डेथ हर साल हो रही है। इनफैक्ट आप कह सकते हो इतना बड़ा रिस्क बन चुका है कि हर चार इंडियंस में से एक इंडियन की जान जा रही है सिर्फ और सिर्फ इस नॉन कम्युनिकेबल डिजीज की वजह से। फिर आगे बताया गया कि देखो दिक्कत यह है कि अगर आप लोग पिछले सालों से कंपेयर करोगे तो अब ये नॉन कम्युनिकेबल डिजीज की वजह से जो डेथ है ना, मौत का जो रेट है वो इंक्रीज हो रहा है। 1990 के अंदर 37% के आसपास डेथ हुआ करती थी, लेकिन 2016 में 61% के आसपास डेथ हुई है इस नॉन कम्युनिकेबल डिजीज की वजह से।
एक लास्ट क्वेश्चन ये आता है कि आखिरकार ये जो बीमारी है इसके पीछे का क्या कारण हो सकता है। कारण में सबसे पहला फिजिकल इनएक्टिविटी। आज के टाइम पर भाई क्या है, मोबाइल फ़ोन है, ये सारी चीज़ें हैं और बैठे रहो, चलाते रहो, टाइम पास करते रहो, टाइम निकल गया, ये भी निकल गया, और देखते रहो, रील्स देखो, एक घंटा निकलना है, दो घंटा निकलना है। इससे अच्छा यहाँ पर एक गोल होगा लाइफ में तो आगे बढ़ोगे। फिजिकल इनएक्टिविटी यहाँ पर एक ऐसा मतलब कारण देखने को मिलेगा कि इंसान ना आज के टाइम पर घर में बैठा बैठा ओबेसिटी का शिकार बना हुआ है, मोटापा देखने को मिल रहा है, अनहेल्दी डाइट तो चल ही रही है, वैसे उल्टा सीधा खाया जा रहा है, कुछ ऐसी डाइट हैं, जंक फूड वगैरह है, ऑयली वगैरह बहुत ज़्यादा है। तो इस प्रकार की जो चीज़ें हैं ये कहीं ना कहीं नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ को बढ़ावा देती हैं। कुछ लोग तंबाकू का इस्तेमाल कर रहे हैं, स्मोकिंग हो रही है, अल्कोहल का इस्तेमाल हो रहा है, ये सब रीज़न है नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ के। इनकी वजह से क्या होता है, ब्लड प्रेशर बढ़ता है जिसको हम लोग हाइपरटेंशन बोलते हैं, ब्लड शुगर लेवल बढ़ता है जिसको हम लोग डायबिटीज़ बोलते हैं। इन सब के अलावा जो एयर पोल्यूशन है, जो वायु प्रदूषण है, ये भी यहाँ पर एक बहुत बड़ा रिस्क फैक्टर माना जाता है इस नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ के लिए। यानी इस डिजीज़ के पीछे का एक बहुत बड़ा कारण वायु प्रदूषण भी है, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आप कह सकते हो चाहे एयर पोल्यूशन बाहर का हुआ या घर का हुआ, घर में भी यहाँ पर गाँव में आप देखोगे लकड़ियाँ जलाई जाती हैं, सॉलिड फ्यूल्स जलाए जाते हैं ताकि खाना बनाया जा सके, उससे बहुत पोल्यूशन हो रहा है, उसकी वजह से भी हार्ट डिजीज़, लंग्स डिजीज़ यहाँ पे प्रोड्यूस होती हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ा कारण माना जाता है। अब इसी नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ को टैकल करने के लिए कौन कौन से इनिशिएटिव्स हमारे थ्रू स्टार्ट करे गए हैं, जैसे national programme for prevention and control of cancer, diabetes, cardiovascular disease and stroke, N P C D C S. तो यहाँ पर एक इनिशिएटिव है। अब इस इनिशिएटिव को मैं डिटेल से रीड नहीं करने वाला, आप भी रीड कर सकते हो। यहाँ पर सिर्फ इनिशिएटिव की हेडिंग हेडिंग मैं आपको बता रहा हूँ क्योंकि मेंस के अंदर इनिशिएटिव की हेडिंग पूछी जाती है कि हाँ इस पर्टिकुलर बीमारी को ठीक करने के लिए कौन सा इनिशिएटिव सरकार ने चलाया है। एक इनिशिएटिव ये हुआ। दूसरा यहाँ पर आप देखोगे तो दूसरा इनिशिएटिव है integration of Ayurveda, yoga, Unani, Siddha, homeopathy, यानी कि आयुष को इंटीग्रेट करने का काम हुआ, ठीक है ना। चलो जी आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल भी होने वाला है बहुत बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत सारी बातें आपको यहाँ पर जानने को मिलने वाली हैं। विंड प्रोजेक्ट इन इंडिया, इसको डिस्कस करेंगे। इंडिया के अंदर जो विंड प्रोजेक्ट है, यानी कि जो विंड मिल से हम लोग इलेक्ट्रिसिटी को बना रहे हैं, वो कहाँ पर स्टैंड करता है। इस आर्टिकल को आप लोग जीएस पेपर नंबर थ्री से रिलेट कर पाओगे। सिलेबस के अंदर एनवायरमेंट पॉल्यूशन एंड डिग्रेडेशन का टॉपिक नजर आता है। न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि हाल ही में ग्लोबल विंड एनर्जी काउंसिल ने बताया है कि साल 2024 तक भारत के अंदर जो विंड पावर प्रोजेक्ट होंगे वो अपने पीक पर होंगे। हम लोग 2024 तक भरपूर मात्रा में विंड पावर प्रोजेक्ट लगा रहे होंगे और 2024 के बाद ये प्रोजेक्ट के अंदर एक बहुत बड़ी गिरावट आएगी, ऐसा यहाँ पर एक रिपोर्ट आती है। तो इसी रिपोर्ट को डिटेल से एनालाइज करते हुए हम लोग समझेंगे कि विंड प्रोजेक्ट है क्या, प्लस इंडिया के अंदर ये विंड प्रोजेक्ट कैसे लगाया जाता है, इसका क्या रोल है, प्लस आज तक कितनी हम एनर्जी को जनरेट कर पाएँ, प्लस आने वाले टाइम पर हमारा क्या टारगेट है।
पहला question, what do we know about the wind project in India? Wind project है क्या? विंड प्रोजेक्ट में हम लोग विंड मिल्स को लगा रहे हैं और इस विंड मिल के माध्यम से क्या होता है, हम लोग इलेक्ट्रिसिटी को, बिजली को प्रोड्यूस करते हैं। तो ये जो विंड एनर्जी है, यानी हवा की ऊर्जा का इस्तेमाल करके बिजली का उत्पादन करना, तो जो विंड एनर्जी है ना, ये आपको ध्यान रखना है, ये बेसिकली हम लोग दो तरीके से यूज़ करते हैं, ऑनशोर विंड फार्म्स और ऑफशोर विंड फार्म्स। कहोगे अरे बाप रे ये क्या है, देखो यहाँ पर इसको समझो। ऑनशोर विंड फार्म्स में क्या होता है, ऑनशोर विंड फार्म्स में हम लोग ज़मीन पर इस प्रकार से विंड टर्बाइंस को लगा रहे हैं, विंड मिल्स को लगा रहे हैं। ऑफशोर में हम पानी के ऊपर विंड मिल्स को लगा रहे हैं, ठीक है ना। तो ये ऑनशोर विंड फार्म्स क्या होते हैं, जहां पर हम लोग विंड टर्बाइन का इंस्टॉलेशन ज़मीन पर करते हैं। ऑफशोर का मतलब है जहां पर हम लोग इंस्टॉलेशन वाटर बॉडीज के ऊपर करते हैं, पानी के ऊपर करते हैं। क्लियर हो गया? I hope आपको बहुत अच्छे से समझ में आया है। आओ आगे समझते हैं। अब इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट का स्टेटस भारत में क्या है। देखो इंडिया ना आज के टाइम पर लगभग 13.4 गीगावाट के आसपास जो ये एनर्जी है, विंड एनर्जी, वो हमारा टारगेट है कि हम 13.4 के आसपास इंस्टॉल करेंगे साल 2024 तक। और इंडिया इसके हिसाब से चल भी रहा है। इंडिया ने एक्सपेक्टेशन ये रखा साल 2022 तक हम लोग 3 पॉइंट गीगावाट तक की एनर्जी जनरेट करेंगे, साल 2023 तक 4.1 गीगावाट, साल 2024 तक 4.6 गीगावाट। इस प्रकार से हमारा जो टारगेट है वो आने वाले टाइम पर 13.4 गीगावाट का पूरा होगा। यानी आने वाले टाइम पर हम लोग चाहते हैं कि लगभग 13.4 गीगावाट तक की एनर्जी को जनरेट कर सकें, ठीक है ना। ये बात यहाँ पे बताई गई। अब करेंट टाइम पे स्टार्टिंग में जब 2017 में हम लोगों ने 2017 तक तो भरपूर मात्रा में ये विंड पावर प्रोजेक्ट को लगाया, बहुत अच्छे से ग्रो कर रहे थे। 2019 तक कहानी सही चल रही थी, लेकिन 2019 के बाद कोरोना एंटर हो जाता है। कोरोना एंटर हुआ, कोविड नाइन्टीन की सेकेंड वेव आई, थर्ड वेव आई, इसकी वजह से जो विंड प्रोजेक्ट्स हैं इनके इंस्टॉलेशन के अंदर एक गिरावट आनी स्टार्ट हो जाती है। तो लगभग 1.4 गीगावाट जो विंड प्रोजेक्ट्स हैं ना, ये केवल इंस्टॉल करे जाते हैं साल 2021 में। तो मतलब काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स डिले हो चुके थे, कोविड नाइन्टीन की वजह से कोई सप्लाई नहीं हो पा रहा था इन सामान का, कैसे विंड प्रोजेक्ट लगाते, तो इसकी वजह से यहाँ पर हम लोग थोड़ा सा पीछे हो गए। अब इसी पर्टिकुलर सेक्टर में इसमें चैलेंजेस क्या क्या है, प्रॉब्लम्स क्या क्या है, इसको समझते हैं। देखो जो मार्केट है ना, विंड प्रोजेक्ट वाला जो मार्केट है ना, इसकी बात करें तो डायरेक्टली आपको वेस्टर्न सेक्टर में ज़्यादा पावरफुल देखने को मिलेगा। गुजरात, तमिलनाडु वाले ऐसे एरिया हैं जहां पर सबसे ज़्यादा विंड प्रोजेक्ट आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि वो सूटेबल एरिया भी है। लेकिन जब हम लोग ये बेसिकली गुजरात तमिलनाडु वाला ये इंडिया का वेस्ट वाला पोर्शन हो गया, लेकिन इंडिया का जब आप ईस्ट वाला रीजन देखोगे तो वहां पर ये जो प्रोजेक्ट है वो आज के टाइम पर बहुत कम है, क्योंकि वहां पे अपने आप में बहुत इश्यूज हैं। वो इश्यूज क्या हैं वो आगे मैं आपके साथ में शेयर करूंगा। भारत के अंदर एनर्जी का जो पोटेंशियल है वो कितना है इसको समझते हैं। देखो इंडिया के अंदर बहुत पोटेंशियल है। हमारे पास पुराने व ज़माने के जो ओल्ड विंड पावर स्टेशन है वो रखे हुए हैं।
अब पुराने वाले पावर स्टेशन को हटाकर हम लोग नए विंड टर्बाइंस जो है वो लगाने वाले हैं। इससे भारत की पोटेंशियल एनर्जी को बनाने में, ऊर्जा को बनाने में और ज़्यादा बढ़ने वाली है। प्लस भारत के अंदर एक छोटा सा इशू देखने को मिलता है, मैं आपको बताता हूं इशू क्या है। इंडिया एक ऐसी कंट्री है जो कि अपना एक बहुत बड़ा कोस्ट लाइन बनाती है। कितना बड़ा है? लगभग 7516.6 किलोमीटर्स का, 7516.6 किलोमीटर का। आप देखोगे ये है कोस्ट लाइन हमारा पूरा का पूरा, ये है पूरा का पूरा कोस्ट लाइन, यानी यहां से आप देखोगे समुद्र का हिस्सा देखने को मिलेगा, समुद्र से इतना बड़ा हमारा बॉर्डर शेयर होता है। लेकिन इसी मैप को डिटेल से एनालिसिस करोगे तो यहां पर क्या आता है, बे ऑफ बंगाल है ना, और इधर क्या आता है, इधर आता है अरेबियन सी, और इसके नीचे क्या है, इंडियन ओशियन, ठीक है ना। अब यहां देखोगे आपने, अगर मैं आपसे पूछूं साइक्लोन सबसे ज्यादा कहां पे आते हैं, आपने कहां पे सुना है? आप कहोगे यहां से सर, हाँ हमने देखा है उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, इन सभी एरियाज में सबसे ज्यादा साइक्लोन्स आते हैं। सही बात है। और इन्हीं साइक्लोन्स की वजह से इस एरिया में जो विंड पावर प्रोजेक्ट हैं आज के टाइम पर बहुत कम देखने को मिलेंगे। लेकिन इस वाले एरिया, गुजरात हो गया, तमिलनाडु हो गया, महाराष्ट्र हो गया, यहाँ पर ना बहुत सारे आपको विंड पावर प्रोजेक्ट देखने को मिल जाते हैं। तो अगर यहाँ पे बात करें तो इंडिया के अंदर एक प्रॉब्लम यह है, ईस्टर्न साइड में बहुत सारे साइक्लोन्स आते हैं, इसकी वजह से ईस्टर्न साइड में हमारे पास में एनर्जी का प्रोडक्शन कम है। लेकिन बात करें वेस्टर्न साइड की तो गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश की अगर हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पर हम लोग बहुत सारे विंड पावर प्रोजेक्ट को लगा रहे हैं। यह है भारत की ताकत। भारत की ताकत विंड पावर में ईस्टर्न सेक्टर में देखने, सॉरी वेस्टर्न सेक्टर में देखने को मिल जाती है। तमिलनाडु एक लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है विंड एनर्जी का साल 2019 के अकॉर्डिंग, ऐसा आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। अब एट द लास्ट क्वेश्चन ये आता है, सर विंड एनर्जी होती क्या है, इसके बारे में बताओ। देखो विंड एनर्जी का मतलब है हवा का उपयोग कर कर इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करना। इस प्रकार से आपको पूरा स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा। ये हमने विंड मिल लगाया, विंड मिल के अंदर एक गियर बॉक्स है, गियर बॉक्स यहाँ पर एक पाइप से कनेक्टेड है, इसको हम शाफ्ट बोलते हैं। ये इससे जनरेटर बना हुआ है, जनरेटर कनेक्टेड है, इसी जनरेटर से बिजली बनानी है। अब कैसे होगा, यहाँ पर जो हवा है ना उसका इस्तेमाल किया जाएगा। हम लोग काइनेटिक एनर्जी, यानी कि जो हवा के थ्रू काइनेटिक एनर्जी बनाई जा रही है, काइनेटिक एनर्जी जो हवा के थ्रू क्रिएट करी जा रही है, इसका हम लोग उपयोग करेंगे। इसका उपयोग करेंगे, हवा की एनर्जी का उपयोग करेंगे इस टरबाइन को घुमाने में। हवा की मदद से ये टरबाइन घूमेगा और जैसे जैसे हवा बढ़ेगी ये टरबाइन घूमेगा। ये जो ब्लेड्स हैं बेसिकली वो एक तरीके से रोटेट करेंगे और ब्लेड्स जब रोटेट करेंगे तो काइनेटिक एनर्जी ट्रांसफॉर्म होगी मैकेनिकल एनर्जी के अंदर। ब्लेड्स घूमेंगे तो इससे क्या होगा, गियर बॉक्स घूमेगा। ये रहा गियर बॉक्स, ये चलेगा और गियर बॉक्स चलेगा तो इससे क्या होगा, मैंने आपको बताया डायरेक्टली कनेक्टेड है जनरेटर से, जनरेटर चलेगा, जनरेटर चलेगा, इससे क्या होगा, इलेक्ट्रिसिटी बनेगी और इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी। इसको फिर हम लोग क्या करेंगे, ट्रांसफार्मर में लेकर आएंगे और ट्रांसफार्मर में लेकर आने के बाद में इसको कन्वर्ट करेंगे ताकि आपके घर तक, घर के लिए अप्रोप्रिएट वे में बिजली पहुंच सके।
तो बेसिकली यहाँ पर ये तो मैंने आपको मोटा मोटा बता दिया है, इसमें काफ़ी सारी डिटेलिंग से कभी डिटेल से मैं आपको बताऊंगा, बट अभी के लिए इतना समझ सकते हो। अब विंड पावर प्रोजेक्ट का अगर हम लोग इतिहास देखें तो भारत के अंदर, या फिर आप कह सकोगे विंड टर्बाइंस जो हैं, पहली बार जो विंड टर्बाइंस है ना, ये सबसे पहली बार सौ साल पहले का सबसे सबसे पहली बार सौ साल पहले यहाँ पर इनका एक बहुत बड़ा यूज देखने को मिला था। यहाँ पे आप लोग देखोगे जो ये विंड पावर जनरेशन है, ये सबसे पहली बार यूनाइटेड किंगडम में हुआ, यूनाइटेड स्टेट्स में हुआ, यूके में 1887 में हुआ, यूएस के अंदर 1888 में हुआ। फिर उसके बाद में इस प्रकार से हम लोग विंड पावर का जनरेशन करते चले गए। लेकिन जो मॉडर्न वाला सिस्टम है, ये तो पुराने ज़माने के सिस्टम हो गए अमेरिका और उसके बाद यहाँ पर यूके के अंदर। लेकिन जो एक latest wind power project, latest जो विंड पावर का जो पूरा का पूरा सिस्टम लगाया गया है ना, वो सबसे पहली बार डेवलप किया गया था, जो नया वाला है वो सबसे पहली बार डेवलप किया गया था डेनमार्क के अंदर। अब इसी विंड पावर प्रोजेक्ट से संबंधित भारत के बहुत सारे इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव्स हैं, उन इनिशिएटिव्स के बारे में ज़रूर से ध्यान रख सकते हो। सबसे पहला इनिशिएटिव है national wind solar hybrid policy. तो यहाँ पर इनिशिएटिव्स में मैं डिटेल से नहीं जाऊंगा, बस खाली एग्जामिनेशन में मेंस में इनिशिएटिव्स के नाम पूछ लिए जाते हैं, उसी वजह से मैं आपको क्लियर करवा रहा हूँ। फिर national offshore wind energy policy, ये कुछ इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव्स आपको देखने को मिलेंगे जो कि विंड पावर प्रोजेक्ट को भारत में सपोर्ट करते हैं। आ जाओ लास्ट आर्टिकल पर, सेक्स रेशियो एट बर्थ को हम लोग यहाँ पर कवरेज देने वाले हैं। रेलिवेंट आर्टिकल है और एग्जाम के लिए बेहद इंपॉर्टेंट होने वाला है। सबसे पहली बात, इस आर्टिकल को आप लोग जीएस पेपर नंबर टू से रिलेट कर पाओगे। यहाँ पे जेंडर और गवर्नमेंट पॉलिसीज एंड इंटरवेंशन का एक टॉपिक देखने को मिलेगा। ये आर्टिकल न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि रिसेंटली एक स्टडी कंडक्ट होती है और इस स्टडी के अंदर बताया गया कि एक समय ऐसा था जहां पर लोगों को एक बेटे की चाहत हुआ करती थी, यानी कि जो लोग हैं वो सन बायस हुआ करते थे, लोगों को लड़का चाहिए होता था। लेकिन आज के टाइम पर जो ये सन बायस वाली कंडीशन है ना, वो डिक्लाइन हो रही है। यानी कि एक समय ऐसा था जहां पर 100 गर्ल्स के लिए, 100 लड़कियों के लिए 111 बॉयज़ हुआ करते थे, बट अब यहाँ पे क्या हो रहा है, चीज़ें नॉर्मलाइज हो रही हैं। अब 100 लड़कियों के लिए 108 बॉयज़ हैं। यानी कि जो लोगों की यहाँ पर एक चाहत थी कि हाँ मेरे पास लड़का हो, सन बायस वाला यहाँ पर लोगों का थॉट देखने को मिल रहा था, ये थॉट थोड़ा सा कम हुआ, कंडीशन थोड़ी सी नॉर्मलाइज होती हुई नजर आई है। ये तो हमारा टॉपिक है। अब इसी के बेसिस पर हम लोग इस पूरे रिपोर्ट का एनालिसिस करने वाले हैं। इस रिपोर्ट की इंपॉर्टेंट की फाइंडिंग्स क्या हैं? इन्होंने पहले पूरे कंट्री का डेटा बताया। जब आप लोग देखोगे साल 2010 के अंदर में, तो साल 2010 में हमने देखा जो मिसिंग गर्ल्स हैं वो बहुत सारी थी। मिसिंग गर्ल्स 4.8 लाख के आसपास थी। साल 2019 में ये मिसिंग गर्ल्स थोड़ी सी कम हो गई हैं, 4.1 हो चुके हैं। मिसिंग गर्ल्स मतलब क्या हुआ करता था, देखो वो समय ऐसा था वहां पर फीमेल सेलेक्टिव एबॉर्शन करवाया जाता था। मतलब मैं आपको समझाता हूँ क्या हुआ, लड़की है तो लड़की को मार दिया जा रहा है और लड़का है तो बेसिकली मतलब आप कह सकते हो ओवरऑल लड़के की एक चाहत रखी जा रही है।
तो इस प्रकार से फीमेल जो बर्थ है ना वो पहले बहुत कम हुआ कर रही थी और इसी की वजह से पहले का जब आप लोग डेटा देखोगे तो 100 गर्ल्स के लिए 111 बॉयज़ हैं, तो ये अपने आप में सेक्स रेशियो जो है ना ये गड़बड़ाया हुआ था। लेकिन धीरे धीरे सिचुएशन नॉर्मल हो रही है, वो यहाँ पर बताया गया। साल 2000 से लेकर 2019 के बीच में जब आप लोग देखोगे ना तो जो फीमेल बर्थ है वो बेसिकली मिस होना स्टार्ट हो गया था, क्योंकि फीमेल सेलेक्टिव एबॉर्शन हो रहा था। अगर यहाँ पे लड़की है पेट के अंदर तो फिर उसको मार दिया जा रहा था, इस प्रकार से, मतलब कि एक तरीके से एबॉर्शन करवा दिया जा रहा था। तो इस प्रकार से यहाँ पर चीज़ें बढ़ रही थी। अब रिलीजन वाइज सेक्स रेशियो को जब हम लोग देखते हैं ना तो एक ओवरऑल डेटा मैंने यहाँ पर लगाया है। रिलीजन वाइज जब आप लोग देखोगे तो जो मिसिंग गर्ल्स हैं, मिसिंग गर्ल्स अगर हम लोग इंडियन पॉपुलेशन बात करें तो बेसिकली सिख के अंदर टू परसेंट, हिंदू के अंदर एटी परसेंट, मुस्लिम के अंदर फोर्टीन परसेंट और क्रिश्चियन के अंदर टू पॉइंट थ्री परसेंट। जो मिसिंग गर्ल्स का शेयर है ना सेक्स सेलेक्टिव अबॉर्शन को लेकर, यानी सेक्स सेलेक्टिव जो अबॉर्शन किया गया है वो कौन कौन से रिलीजन में, सिख फाइव परसेंट, हिंदू एटी सेवन परसेंट और मुस्लिम सेवन परसेंट और क्रिश्चियन जीरो पॉइंट सिक्स परसेंट, ऐसा यहाँ पर ये रिपोर्ट बताती है। अगर हम लोग इतिहास देखें सेक्स रेशियो का तो देखो इतिहास में पहले यही सिचुएशन थी कि जो बॉय हैं यानी कि लड़का है, लड़के की चाहत रखी जा रही थी और हमने यही देखा है लंबे समय से, ये देखा है कि सेक्स सिलेक्शन एबॉर्शन यहाँ पर हो रहा था, क्योंकि नाइनटीन एटीज़ के आसपास अल्ट्रासाउंड टेक्नोलॉजी आ चुकी थी। यहाँ पे पता लगाकर बताया जा रहा था भाई लड़का है लड़की है, इस प्रकार की चीज़ें बताई जा रही थी। तो फिर इससे यहाँ पर क्या हुआ, लोगों ने जो गर्ल हुआ करती थी उसका एबॉर्शन करवाना स्टार्ट कर दिया और ये एबॉर्शन बढ़ते चले गए। लेकिन अब चीज़ें थोड़ी सी नॉर्मलाइज हुई हैं, ऐसा यहाँ पर बोला गया। तो ये जो सेक्स रेशियो एट बर्थ है ना, इसको लेकर बहुत सारे चैलेंजेस आपको देखने को मिलते हैं। लोगों का माइंडसेट पहले बहुत बेकार था कि भाई लड़कों के प्रेफरेंस रखा गया है। इनफैक्ट जब आप लोग केरला छत्तीसगढ़ जैसी बात करते हो, इनको छोड़कर बहुत सारे स्टेट्स जहाँ पर लड़कों के लिए एक प्रेफरेंस रखा गया, डिज़ायर रखी गई कि यहाँ पे मेरे पास में मेल चाइल्ड हो, ठीक है ना, एक लड़का पैदा हो। और क्योंकि गर्ल्स को इसलिए नहीं पैदा करना चाह रहे थे क्योंकि गर्ल्स को वो लिंक करते थे डाउरी से, दहेज से, इन सब चीज़ों से एक बर्डन समझा करते थे। तो ये थिंकिंग एक टाइम पे बहुत ही ज़्यादा थी, आज भी काफ़ी सारे लोगों में देखने को मिलेगी, लेकिन हालांकि सिचुएशन थोड़ी सी थोड़ी सी यहाँ पे नॉर्मल होती हुई नजर आ रही है। प्लस यहाँ पे एक दिक्कत ये भी थी कि जो टेक्नोलॉजी उसका मिसयूज़ हो रहा था, अल्ट्रासाउंड वगैरह का, इसका बहुत गलत इस्तेमाल हो रहा था, क्योंकि यहाँ पर सेक्स सिलेक्शन को लेकर ये सारा बातें बता देते थे। फिर उसके बाद यहाँ पर जो महिला अगर पता चलता था कि हाँ लड़की है तो वो एबॉर्शन करवा रहे करवा लेते थे यहाँ पर हस्बैंड वाइफ मिलकर डिसाइड कर कर। फिर उसके बाद क्या होता है कि हमारे पास में एक लॉ कानून होता है pre natal conception and the pre natal determination act, यानी कि 1994 का एक एक्ट आता है जो कि ये बोलता है कि अगर आप पहले से पता लगाओगे और कोई अगर डॉक्टर या कोई भी हेल्थ केयर प्रोफेशनल आपको पहले से इन्फॉर्मेशन देगा कि आपके पेट में एक बच्चा है, लड़का है, लड़की है, तो उस हेल्थ केयर प्रोफेशनल के ऊपर उसको सज़ा मिलेगी।
फाइन भी हो सकता है, उसके ऊपर एक हैवी फाइन लगाया जाएगा। लेकिन इस लॉ को लेकर तो आए, लेकिन ये कानून जो है ना लागू नहीं हो पाया, कानून इंप्लीमेंट नहीं हो पाया। इसकी वजह से यहाँ पर यह सारा मामला ऐसे ही चलता रहा। फिर एक और कारण देखने को मिलेगा, वो है इलिटरेसी। काफ़ी सारी जो वेमेन है वो थोड़ी सी कम पड़ी हैं। इलिटरेट वुमेन आपको देखने को मिलेंगी अपने रिप्रोडक्टिव एज के अंदर 15 से 49 ईयर्स तक। जो यहाँ पर इलिटरेट वुमेन है, जिन्होंने यहाँ पर पढ़ाई थोड़ी सी कम करी हुई थी, उनके अंदर फर्टिलिटी रेट थोड़ा सा ज़्यादा देखने को मिला। फर्टिलिटी रेट ज़्यादा देखने को मिला, मतलब कि उन्होंने थोड़े ज़्यादा बच्चों को जन्म दिया। जबकि हम लोग कंपेयर करें जिन महिला जो कि लिटरेट है, जो कि थोड़ी सी ज़्यादा पढ़ाई कर रखी है उन्होंने, बेसिकली यहाँ पर उनके अंदर फर्टिलिटी रेट थोड़ा सा कम हुआ। उन्होंने यहाँ पर चीज़ों को समझा और बेसिकली यहाँ पे पता ये चलता है कि जो बच्चे हैं वो बेसिकली यहाँ पर कम पैदा होते हैं जो कि महिला पढ़ी हुई है उनके पास से। तो यहाँ पर एक लिटरेसी रेट भी यहाँ पर मायने रखता है। तो ये पूरा का पूरा सेक्स रेशियो एट बर्थ था। आई होप आपको ये पूरा का पूरा डिटेलिंग में अच्छे से समझ में आ चुका है। नाउ फटाफट हम लोग करते हैं अपने इस लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।